नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Hindi Banking में। आज के वीडियो में हम जानेंगे Bajaj Finance के लेटेस्ट एफडी इंटरेस्ट रेट जो कि लागू हैं 4 मार्च 2023 से, और साथ ही में हम एग्जांपल से समझेंगे अगर हम 1 लाख रुपए की एफडी करवाएंगे Bajaj Finance के पास डिफरेंट मैच्योरिटीज के लिए तो हमें कितना ब्याज मिलेगा और कितना मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। Bajaj Finance के पास आप कम से कम पंद्रह हजार रुपए की एफडी करवा सकते हैं और ये ब्याज दर जो मैं आपको बताने वाला हूं ये लागू है अधिकतम 5 करोड़ तक की एफडी पर। Bajaj Finance के पास आप दो तरह की एफडीज करवा सकते हैं। एक तो जिसमें आपको क्यूमुलेटिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा with compounding effect after maturity, और दूसरा है जिसमें आप पे आउट ले सकते हैं, ब्याज का पे आउट ले सकते हैं मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली और ईयरली। पर आज मैं आपको जो ब्याज दरें बताने वाला हूं वो मैं क्यूमुलेटिव के आपको बताऊंगा जिसमें आपको मैच्योरिटी के बाद में पैसा मिलेगा। लेकिन जो क्वार्टरली, मंथली और हाफ ईयरली पे आउट है उनमें rate of interest as compare to cumulative थोड़ा सा कम रहेगा और उसमें आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट नहीं मिलता है क्योंकि आप साथ साथ में इंटरेस्ट ले लेते हैं तो वो कंपाउंड नहीं हो पाता है और लास्ट में आपको वही अमाउंट मिल जाता है जितना आपने उसमें डिपॉजिट किया होता है। आज हम बात करने वाले हैं क्यूमुलेटिव एफडी के बारे में जिसमें आपको लास्ट में मैच्योरिटी के एंड में प्रिंसिपल के साथ पूरा ब्याज भी मिलता है। तो Bajaj Finance के पास आप कम से कम 12 महीने की और अधिकतम 60 महीने तक की एफडी करवा सकते हैं। 12 महीने से लेकर 60 महीने तक डिफरेंट स्लैब बनाए गए हैं और सभी स्लैब में आपको अलग-अलग ब्याज दरें दी जाती हैं। तो चलिए दोस्तों वन बाय वन सभी ब्याज दरों के बारे में जानते हैं। 12 माह से लेकर 14 माह तक सामान्य नागरिक 7.40%, वरिष्ठ नागरिक 7.65%, 15 माह सामान्य नागरिक 7.45%, वरिष्ठ नागरिक 7.70%, 15 माह से अधिक से लेकर 17 माह तक सामान्य नागरिक 7.50%, वरिष्ठ नागरिक 7.75%, 18 माह सामान्य नागरिक 7.40%, वरिष्ठ नागरिक 7.65%, 19 माह से लेकर 23 माह सामान्य नागरिक 7.50%, वरिष्ठ नागरिक 7.75%, 24 माह सामान्य नागरिक 7.55%, वरिष्ठ नागरिक 7.80%, 25 माह से लेकर 29 माह सामान्य नागरिक 7.35%, वरिष्ठ नागरिक 7.60%, 30 माह सामान्य नागरिक 7.45%, वरिष्ठ नागरिक 7.70%, 31 माह से लेकर 32 माह सामान्य नागरिक 7.35%, वरिष्ठ नागरिक 7.60%, 33 माह सामान्य नागरिक 7.75%, वरिष्ठ नागरिक 8%, 34 माह से लेकर 35 माह सामान्य नागरिक 7.35%, वरिष्ठ नागरिक 7.60%, 36 माह से लेकर 43 माह सामान्य नागरिक 7.65%, वरिष्ठ नागरिक 7.90%, 44 माह सामान्य नागरिक 7.95%, वरिष्ठ नागरिक 8.20%, 45 माह से लेकर 60 माह सामान्य नागरिक सात पॉइंट पैंसठ परसेंट, वरिष्ठ नागरिक सात पॉइंट नब्बे परसेंट। तो दोस्तों सारे स्लैब्स मैंने आपको वन बाय वन बता दिए हैं। नेक्स्ट हम एग्जांपल से समझेंगे। अगर हम 1 लाख रुपए की एफडी करवाते हैं Bajaj Finance के पास डिफरेंट मैच्योरिटीज के लिए, और ये मैं आपको स्पेशल मैच्योरिटीज के केस में ही बताऊंगा कि आपको कितना ब्याज मिलेगा और कितना मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। तो पहले हम बात करेंगे सामान्य नागरिक की। सामान्य नागरिक अगर 1 लाख रुपए की एफडी करवाता है डिफरेंट मैच्योरिटीज के लिए तो उसे कितना ब्याज मिलता है। सामान्य नागरिक 15 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पैंतालीस परसेंट का और मैच्योरिटी मिलेगी 1 लाख रुपए की 15 माह के बाद एक लाख नौ हजार छह सौ पैंसठ रुपए। सामान्य नागरिक 22 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पचास परसेंट और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी 22 माह के बाद मिलेगी एक लाख चौदह हजार पांच सौ चौरानवे रुपए। सामान्य नागरिक 24 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पचपन परसेंट और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी 24 महीने के बाद मिलेगी एक लाख सोलह हजार एक सौ छत्तीस रुपए। सामान्य नागरिक 33 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पचहत्तर परसेंट और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी 33 महीने के बाद मिलेगी एक लाख तेईस हजार पांच सौ एक रुपए। सामान्य नागरिक 44 माह फोर्टी फोर मंथ्स ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पचानवे परसेंट और मैच्योरिटी मिलेगी 1 लाख रुपए की 44 माह के बाद एक लाख तैंतीस हजार चार सौ इकसठ रुपए। नेक्स्ट हम जानेंगे सीनियर सिटीजन के बारे में। सीनियर सिटीजन अगर डिफरेंट मैच्योरिटीज के लिए 1 लाख रुपए की एफडी करवाते हैं तो हमें कितना ब्याज मिलेगा। वरिष्ठ नागरिक 15 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट सत्तर परसेंट और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी मिलेगी एक लाख दस हजार दो रुपए। वरिष्ठ नागरिक 22 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट पचहत्तर परसेंट और मैच्योरिटी मिलेगी 1 लाख रुपए की 22 माह के बाद एक लाख पंद्रह हजार एक सौ दस रुपए। वरिष्ठ नागरिक 24 माह ब्याज मिलेगा सात पॉइंट अस्सी परसेंट और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी 24 माह के बाद मिलेगी एक लाख सोलह हजार सात सौ सात रुपए। वरिष्ठ नागरिक 33 माह ब्याज मिलेगा 8% का और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी 33 माह के बाद मिलेगी एक लाख चौबीस हजार तीन सौ सैंतीस रुपए। वरिष्ठ नागरिक 44 माह ब्याज मिलेगा आठ पॉइंट बीस परसेंट, सबसे हाईएस्ट इसी स्लैब में ब्याज मिल रहा है और 1 लाख रुपए की मैच्योरिटी मिलेगी 44 माह के बाद एक लाख चौंतीस हजार छह सौ पैंसठ रुपए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें। Thank you for watching.